भारतीय सांस्कृतिक परंपरा के वाहक एक एक रुपए को मोहताज, गांव-गांव पैदल जाके दीपक और मटका बेचने को मजबूर, नहीं मिलता सही मूल्य। नमस्कार, मैं हूं अनुपम अनूप, आप देख रहे हैं the khabardar news. देश भर में दीपावली की तैयारियां जोरों शोरों से चल रही है। लोग अपने घरों को सजावटी लाइट से जगमग कर रहे हैं, लेकिन इन सब के बीच जैसे जैसे आधुनिकता ने अपने पैर पसारे, अपनी संस्कृति के वाहक मिट्टी के दिया बनाने वालों के रोजगार पर खतरा मंडराने लगा और आज मिट्टी के बर्तन बनाने वाले हजारों परिवारों के घरों में दिवाली मनाने का बड़ी मुश्किल से जुगाड़ हो पाता है। देश के साथ साथ विदिशा के पठारी नगर में भी ग्रामीण क्षेत्रों में दीपोत्सव की तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। दिवाली को लेकर के लोगों में काफी उत्साह है और घरों को सजाने संवारने के लिए कई सज्जो सामान बाजार में बिकने लगे हैं, जिसमें मिट्टी के दिए बनाने वाले प्रजापति समाज के लोग भी इसी उम्मीद में दीपावली पर्व की तैयारियों में व्यस्त हैं कि इस साल कुछ ज्यादा दिए बिक जाएंगे और उनका घर भी इस साल अच्छे से दिवाली मना पाएगा। दो साल के कोरोना लॉकडाउन के बाद इस वर्ष पूरा परिवार दिए बनाने में लगा है। नगर में कुछ ही परिवार ऐसे हैं जो अपने संस्कृति और परंपरा को बचाने के लिए मिट्टी के दिए बनाते हैं। ये सभी परिवार मिट्टी के बर्तन और दिया बनाने का कार्य कर रहे हैं, लेकिन युवा पीढ़ी आय कम होने के कारण अपनी पुश्तैनी कामों से या तो मुंह मोड़ चुका है या बेहद गरीबी से गुजर रहा है। दिए बनाने वाले हरि प्रजापति ने बताया कि बहुत दूर से काली मिट्टी लाता हूँ, फिर दीपक और गर्मी के बर्तन एवं अन्य सामग्री बनाकर पैदल नगर और गांव-गांव बेचने जाता हूँ। आज तक किसी भी जनप्रतिनिधि, शासन प्रशासन के लोगों ने कोई भी सुविधा प्रदान नहीं की। आधुनिकता ने दियों की कीमत कम कर दी है। अब लोग दीपावली पर मिट्टी के दियों की जगह बिजली के, प्लास्टिक के बनाए जाने वाले झालर की ओर रुख ले चुके हैं। लिहाजा मिट्टी के दियों को खरीदना पहले से कम हो गया है। मिट्टी के दाम भी बढ़ गए हैं, जबकि भट्टी में पकाने के लिए जलाए जाने वाली लकड़ी और अन्य सामग्री की कीमतें भी बढ़ चुकी हैं। बाजार में कई तरीके के रोशनदान बल्ब आने लगे हैं, जिसके चलते मिट्टी के दिए जलाने में लोग ज्यादा दिलचस्पी नहीं लेते। हमारे संवाददाता ने जब जाकर उनका हाल चाल जाना तो ऐसे परिवार आज भी काफी पिछड़े दिखाई देते हैं। जहां सरकार हर व्यक्ति को हर सुविधा देने का वादा करती है, वहीं ये परिवार आज भी समाज की मुख्य धारा से कोसों दूर नजर आते हैं। तो आइए ऐसे परिवारों के दियों से अपने घर को जगमगाइए। हम उम्मीद करते हैं कि आप सबके सहयोग से इस साल दियेंवालों के घर में भी दिवाली पर जगमगाएंगे खुशियों के दिए। बने रहिए द khabardar news के साथ। विदिशा पठारी से आशीष सहले की रिपोर्ट। नमस्कार, धन्यवाद।
महापर्व का त्योहार चालू है और कुमार प्रजापति समाज द्वारा जो उनका निजी बिजनेस पठारी क्षेत्र में है, वो दिन रात मेहनत करके काली मिट्टी से दीपक, गर्मियों में मटका एवं अन्य सामग्री का उत्पादन करते हैं। गांव-गांव, देहात देहात जाकर बेचते हैं। उनका जीवन यापन बहुत ही दयनीय है। सरकार प्रशासन का कोई इसमें हस्तक्षेप नहीं है। मैंने जाकर देखा दीपक बनते हुए उनकी कला के लिए तो इस पठारी में छोटे से गांव ईदगाह मोहल्ला में मैं है और मैं उनसे कुछ पूछना चाहता हूं। क्या नाम है आपका?
हरी प्रजापति।
आप यह दीपक का काम करते हैं तो इसमें आपके लिए क्या फायदा क्या नुकसान है?
जी। सब नुकसान भी है, फायदा भी है, मगर इसमें से पेट ही पलता है साहब, कुछ बचा नहीं पाते कि बैंक खाता हो कि कुछ हो, कुछ भी नहीं है साहब।
कितने बच्चे हैं आपके?
तीन।
परिवार में कौन कौन है?
परिवार में लड़की है, दो लड़के हैं, बीबी है, भैया हैं।
अच्छा, दीपक लेके या अन्य सामग्री लेके कहाँ कहाँ जाते हैं आप बेचने के लिए?
देहातों में जाते हैं, गांव खेड़े में जाते हैं सब बेचने,
अच्छा, काहे से जाते हैं आप?
मूल पे रख के जाते हैं साहब, पैदल जाते हैं जी।
पैदल जाते हैं। आज तक किसी जनप्रतिनिधि की सुविधाएं दी आपको किसी ने?
कोई सुविधा नहीं मिली साहब, हमारे आने से पैदल ही जाते हैं, पैदल ही आते हैं साहब।
आपने किसी से मांग की इस विषय में? शासन प्रशासन से अवगत कराया आपने आप?
कई बार कराया है साहब, कुछ भी नहीं मिला हमारा ने।
ठीक।
हरी प्रजापति
कहाँ के रहने वाले हो?
पठारी है।
तो आप ये काम कब से करते हो?
ये काम हमारे जन्म से ही कर रहे हैं साहब, और हमारे बाबा भी यही करते थे, फिर पिताजी करने लगे तो पिताजी ने हमें सिखा दिया कि ये काम
इसमें क्या लागत क्या आती है इसमें?
लगत आती है साहब, मट्टी मोल लेना पड़ती है,
बोले जाओ।
लकड़ी करना मोल लेना पड़ते हैं, और पूरा परिवार लगा रहता है।
पाँच किलो दूर से। हाँ।
पाँच किलोमीटर दूर से मट्टी लाते हैं साहब।
सरकार से आपको कोई सुविधा नहीं मिली?
कुछ सुविधा नहीं मिली साहब सरकार से, अभी तक तो कुछ भी नहीं मिली सरकार से सुविधा।
नहीं सर, सरकार से जैसे लीज पर मिट्टी के लिए दी जाती है प्रजापति समाज को, तो वो तुम लोगों को किसी को मिली नहीं मिली?
हाँ, किसी को नहीं मिली साहब।
तो सरकार से क्या उम्मीद रखते हो?
सरकार से हम पूरी उम्मीद रखते हैं, मगर कुछ फायदा नहीं दे रही सरकार हमें।
तो क्या चाहते क्या हो सरकार से?
हम ये चाहते हैं कि हमें धंधे के लिए सरकार कुछ दे दे, मिट्टी दे, दाना पानी दे, कुछ हम आगे बढ़ने की सोचें, मगर हमें कोई फायदा नहीं है साहब।
सरकार इतनी सुविधाएं दे रही है तो वो आपको यहाँ क्यों नहीं उपलब्ध हो पा रही हैं?
हमारे जाने साहब क्या क्यों नहीं हो रही है, कुछ भी सुविधा नहीं है साहब।